ये आकाशवाणी है, कारिक्रम सामाईकी में प्रस्तुते कोरोना वाइरस संकर्मन पर स्वास्थे विशेशग्य डॉक्टर अपरणा अगरवाल से आकाशवाणी समवाददाता आनंद श्रीवास्तव की बादचीट नमस्कार, जिंदगी में सफल होने के लिए हम सब कड़ी मेहनत करते हैं, छात्र, मन से खूब पढ़ाई करते हैं, प्रतियोगी परिक्षा की तयारी करने वाले डेडिकेशन और कॉंसेंट्रेशन के साथ नौकरी पाने की कोशिश करते हैं, नौकरी में आने के बाद और इमानदारी से पढ़ाई करने वाला चात्र, परिक्षा में हमेशा अच्छा करता है, ठीक ऐसे ही, अगर हम सब ने इंसाब धानियों का पालन किया, तो हम भी कोरोना को मात देने में जरूर सफल होंगे, अपने शोताओं को एक अच्छी खबर दे दी जाए, कि भारत के पहले कोरोना वैक्सीन, कोवाक्सीन को DCGI की मनजूरी मिल गई है, इसका जुलाई में मानव परिक्षन किया जाएगा, इस बीच देश की राजधानी दिल्ली से एक खबर आई, कि दिल्ली में प्लाजमा बैंक बन रहा है, प्लाजमा बैंक बनाने का मुख्य उद्देश ही बीच में बिगडी और उनको प्लाजमा थेरपी से ही आराम मिला, दिल्ली सरकार ने प्लाजमा बैंक बनाने की घूशना की है, क्या है प्लाजमा बैंक और अब तक जो प्लाजमा पध्धती से कोरोना मरीजों का इलाज किया जा रहा है, उसके क्या परिनाम आए हैं? प्लाजमा बैसमा जो हम देते हैं, उसके साथ अंटीबॉडीग देते हैं, जो मरीज इसे घ्रशेटों परर फटीक हो गयते हैं। उनमें एंटीबॉडीज प्रिधरुस होती हैं। किसी भी इंफेक्शन में, जो बाडी में, जब हम उससे रिकावर करते हैं। तो तो इसको हम यूज कर सकते हैं फोर ट्रीक्मेंट ऑफ बाट डिसीज तो कॉरोना वायरस में हमारे पास और अभी कोई डेफिनेट क्योर नहीं है और एंटिबोडी यूज करने से पाया गया है कि बहुत मरीजों में ये काफी हेल्प करना है तो सबने न्यूस सुनी होगी कि जो देली के हेल्थ मिनिस्टर है वो तो बड़े जल्दी रिकावर कर गई है देने से तो ये प्लास्मा थेरपी हम लोग देते हैं जो कॉर्णा सिग्रसिज जो मॉडरेटली सिवियर जिनमें इन्वाल्मेंट है उसकी कैटेगरी हम लोग ने अलग-अलग बनाई हुई है एक माईली सिम्टमाटिक बोलते हैं एक माईली सिम्टमाटिक बोलते हैं जिनमें कोई लक्षन नहीं होते और जिनको टेस्टिक से ही पता चलता है अदरवाइस कोई पेशन का नहीं उसमें हम लोग डाइग्नोस कर पाते हैं और माईली सिम्टमाटिक मतलद जिनमें कोई भ बिमारियों में भी हो सकते हैं, two type of symptoms या वैसे, और moderate involvement मूलते हैं, जिसमें साथ में सांस की तकलीफ होती है जिन में, बुखार है, खासी है, साथ में सांस की तकलीफ है, उसमें moderate involvement मूलते हैं, guidelines के इसाथ में oxygen saturation और ये है, आम आदमी के लिए जिसमें oxygen के requirement है, उसको हम लोग moderately infection मूलते हैं, जिन में सिर्फ oxygen से भी improvement नहीं होती है, उसके अलावा और जवरत होती, जैसे ventilation के जवरत होती हैं या कोई दूसरी चीज़ें हम लोग को try करने पड़े, उन में हम लोग बोते हैं severe infection, तो plasma therapy ऐसे लोगों में use करते हैं, जिन में moderate infection है, और वो सिर्फ oxygen से नहीं control हो रहा है, जिसमें saturation नहीं बढ़ पा रही है, तो ऐसे patients में अगर हम plasma के जरिये antibodies ने, जो protective antibodies बोल रहे हैं, तब ये patients में recovery के chances काफी बढ़ जाते हैं, अभी तक ये trial के stage में हैं, क्योंकि plasma therapy, covid infection जैसे सब को मालूम है, कि ये निया infection है, और इसके बारे में बहुत जादा जानकारी नहीं है, तो इसको हम लोग therapy के लिए जो भी चीज़ें try करने हैं, कई दवाईयां try करने हैं, और ये therapy जो हम लोग दे रहे हैं, antibodies, ये सब नई दवाईयां हैं, इसलिए इसलिए इन सब को मुलते हैं कि trial के तोर से दे रहे हैं, क्योंकि definitely हम लोग नहीं कह सकते हैं, लेकिन इसके results अभी तक काफी अच्छे हैं, नहीं हों, और mild में देने की ज़रत नहीं है, तो correct picking up of the patient, कि किस stage में इनको दें और ये दें, second चीज़ ये है कि इसमें जब भी हम patient choose करते हैं, patient की choice correct होनी चाहिए, और second हम किसे plasma ले सकते हैं, तो plasma उन patient से ले सकते हैं, जो corona से aggressive हुए थे पहले और अब fully recover कर गये हैं, उनको कम से कम चार हफ़ते हो जाने चाहिए recovery के बाद, तो minimum 28 days after recovery, और ये ऐसे patients में लेते हैं, जो कि symptomatic हो रहा हो, ऐसा क्यों? क्योंकि जो symptomatic patients हैं, ऐसा पाया गया है, क्योंकि antibody levels ज़्यादा होती हैं उनके plasma में, levels higher होते हैं, इसलिए जब हम plasma लेंगे, वो announce करेंगे कि numbers क्या हैं, लेकिन आप किसी भी blood bank में donate कर सकते हैं, जहां पे भी COVID patients हो रहे हैं, वाँ blood bank में donate कर सकते हैं. मैं, जो plasma bank बनाने के पीछे जो तर्क दिया गया है, वो ये है, कि जो plasma donor है, वो बहुत मुश्किल से मिल रहे हैं, और plasma bank बनाने के माध्यम से donor को प्रोथसाहित किया जाएगा, कि वो आएं और plasma donate करें. अब यहां पर शोताओं के मन में भी एक सवाल है, जब भारत में लगभग 2,25,000 से ज़ादा लोग कोरोना को मात देने में सफल हुए हैं, क्या कोरोना को मात देने के 28 दिन के बाद कोई भी मरीज plasma donate कर सकता है? पहला दूसरा, क्या उसके शरीर पर plasma donate करने का कोई गलत प्रभाव पड़ेगा, कमजोरी होगी, किसी तरह की कोई परिशानी होगी? डोनर के लिए कोई परिशानी नहीं होगी. एट ताइम, 200 ml तक उसका ले सकते हैं, मरीज को 200 ml देते हैं एट ताइम, और दो डोसेज इसकी देते हैं, 100 ml एच ताइम, जैसे ब्लड के लिए भी, जब हम लोग लेते हैं किसी में मरीज से, उसमें 3.5-3.5 ml लेते हैं, और इसमें हम सिर्फ प्लाजमा लेते हैं, तो डोनर के लिए एकड़म कोई प्राब्लम नहीं है, और उनको अपने माइन में ये रखना चाहिए, कि वो किसी को जिन्दगी देने में सब्पल हो रहे हैं, किसी के ब्यादर रीजन की किसी को लाइफ मिल रही है, इसलिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को सामने आना चाहिए, और जैसा मैं पहले कह रही थी, कि चॉइस में ऐसे लोगों को चूज करते हैं, जिनको सिंप्टम्स हो रहे हो पहले, और मिनिमम ट्विंटी एप डेज रिकवरी के बाद हो गये हों, जैसा कि ज्यादा पढ़ना बता रही है, कि ज्यादा से ज्यादा लोगों को सामने आना चाहिए, प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने भी कई बार कहा है, कि कोरोना संकट जो है एक आपदा है, लेकिन आपदा में अवसर भी तलाशने की जरूरत है, जो लोग कोरोना को माद देने में सफल हुए हैं, जो 28 दिन जिनके पूरे हो चुके हैं, उनके पास एक अवसर है कि वो प्लाजमा डोनेट कर, दूसरों की सिंदगी फिर से बचा सकते हैं। अब क्या संदेश देंगी कि जब भारत अनलॉक की प्रक्रिया में हैं तो क्या साफधानी बढ़ती जाएं। यह और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट अभी कि हम मास्क हमेशा पहनें, सुशल डिस्टेंसिंग रखें और जितना कम से कम जर्रत है, जरूरत के इसाब से बहाँ निकलें। जितना वाइट कर सकते हैं, उतना वाइट करें। केसिस बढ़ रहे हैं, लोग ज़्यादा बहाँ निकल रहे हैं, तो प्रिवेंशन का हमको बहुत अधिक ख्याल रखना चाहिए। और वो सिर्फ अपने बचाप के लिए नहीं है, दूसरों के बचाप के लिए भी, दोनों के बचाप के लिए भी है। साफधानी वही सेम चीज़ें जो बोला है, कि कहीं पर भी आप जाएं, एक तो बिना मास्क के बाहर नहीं निकलना है, और सेकिट डिस्टेंसिंग रखनी है। कुई भी दो जने बहार में जब भी ट्रैवल करें, तो मार्केट में जाएं, कहीं पर भी जाएं, ऑफिस में रहें, तो ट्राई ये करना चाहिए, कि आईडियली दो मीटर, नहीं तो कम से कम एक मीटर की दूरी बनी रच्छें, और बिना मास्क के बाहर नहीं निकलें। आकाशवणी समवादताता आनंद श्रीवास्तव की बातचीत। ये कारिक्रम आकाशवणी के समाचार सेवा प्रभात द्वारा प्रस्तुत किया गया, इसे आप हमारे मोबाइल अप News on AIR पर भी सुन सकते हैं। इस कारिक्रम के संबंध में अपनी प्रतिक्रिया आप हमें इमेल कर सकते हैं, पता है www.airnsdtalks.gmail.com ये कारिक्रम फिर से सुनने के लिए लॉग आन करें, हमारी वेबसाइट www.newsonair.com